नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप लोगों को एक ऐसा बेहतरीन तरीका बताऊंगा जिससे आपके शरीर पर कहीं पर भी गांठ हो या रसौली हो, उस गांठ को पिघला देगा, उस गांठ को ख़त्म करके आपको एकदम उस रसौली से छुटकारा दिला देगा। दोस्तों, गांठ एक बार हो जाती है तो फिर वो आसानी से पीछा नहीं छोड़ती और धीरे-धीरे वो और भी सख्त होती चली जाती है और भी हार्ड होती चली जाती है। कई बार गांठ हमारे शरीर के ऊपर होती है, जैसे हाथों पर, पैरों पर, गर्दन पर, कहीं भी हिस्से पे हो जाती है। और कई सारी गांठ ऐसी होती है जो हमारे शरीर के अंदर होती है और किसी भी तरह के गांठ को कम करने के लिए यह रेमेडी आपके बहुत ही ज़्यादा काम आएगा। और जो चीज़ मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूँ ये बिल्कुल नेचुरल है और प्राकृतिक तौर से यह गांठों को ख़त्म करने की ज़बरदस्त वन ऑफ द बेस्ट औषधि में ये आती है। यह है दोस्तों kachnar, इसे kachnar कहते हैं। kachnar का यह पौधा है। इसकी पत्तियां इस तरीके से दो कटिंग में होती है, यही इसकी पहचान होती है। तो आपको क्या करना है कि kachnar की तीन से चार पत्ती लेनी है। तीन से चार पत्ती लें, उसको छोटे-छोटे टुकड़ों में अपने हाथ से ही तोड़ लें। उसके बाद लगभग आप लोग जो है वो आधा, अ, मतलब कि आप लोग एक गिलास पानी लें। एक गिलास पानी को आप लोग एक पतीले में रख डाल दें। उस पतीले में इन पत्तियों को डाल दें। उसके बाद पानी को खौलाएं, तब तक खौलाएं जब तक वो पानी एक गिलास से उबल करके लगभग आधे गिलास से थोड़ा सा ज़्यादा न रह जाए। उसके बाद आप छान लें, उसे ठंडा कर दें। छान करके उस पानी को, अ, जिसमें आपने kachnar के पत्तों को उबाला था, उस पानी को ठंडा करके दिन में एक बार पिए। kachnar की पत्तियों में ऐसे गुण पाए जाते हैं जो गांठों को ख़त्म करते हैं। गांठों के लिए उत्तम औषधि मानी गई है। शरीर के अंदर गांठ हो या बाहर हो, उन सबको यह ज़बरदस्त तरीके से ठीक कर देगी और गांठ आगे चलकर बहुत गंभीर रूप भी ले लेते हैं। तो इस रेमेडी को आप लोग अपने इलाज के साथ ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा।